हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सभी ठीक ठाक होंगे। तो आज आइए अपने अब नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। कैंसर तक हम लोगों ने पढ़ लिया था, इसके ट्रीटमेंट, इसके डिटेक्शन। नहीं आपने कैंसर को देखा तो आप जाकर पिछले लेक्चर में कैंसर और एड्स को देख सकते हैं, ठीक है। आइए अब आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, drugs and alcohol abuse, जिसको दवा दारू और गाली आप कह सकते हैं। मतलब ऐसे बोल रहा हूँ, बाकी ऐसा एब्यूज का मतलब गाली होता तो है ही है, लेकिन वही चीज़ हमें जानना है कि क्या होता है Drugs, क्या होता है Alcohol, क्या होता है इसके इसके परिणाम क्या होते हैं, ठीक। सबसे पहले हम लोग Drugs के बारे में आएंगे और Alcohol. पहली बात तो यही जानना होगा हमको आपको कि आजकल हमारे जो यंग हैं, यंग लोग हैं, यंगस्टर्स के बीच में ओल्ड लोगों की तुलना में जो यंग लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा इन चीज़ों का सेवन कर रहे हैं। एक्साइटमेंट में कर रहे हैं, फैशन में कर रहे हैं, किसी भी वजह से कर रहे हैं, बट कर रहे हैं, ठीक है। वो एक अलग चीज़ें हैं कि वो कर रहे हैं, लेकिन ऐसा क्या करें कि इन चीज़ों को हम रोक दें, ठीक है। रोकने के लिए हमें ये करना होगा कि उन्हें प्रॉपर एजुकेशन और गाइडेंस की ज़रूरत है। उन्हें एजुकेशन और गाइडेंस क्यों देना आवश्यक है? वैसे तो आप मना कर सकते हैं कि मत लो, वो आपका कहना हो सकता है ना माने, क्योंकि ये चीज़ें एडिक्शन के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। ये Drugs और Alcohol का जो सेवन है ये लोगों को एडिक्ट बनाता है, इसलिए इन चीज़ों को छोड़ना थोड़ा मुश्किल होता है, जिसके वजह से एक प्रॉपर एजुकेशन और गाइडेंस की आवश्यकता होती है कि उस व्यक्ति को जागरूक किया जाए और उसके दिल से ये, या उस आप कह सकते हैं उसके अंदर से एक इच्छा उत्पन्न हो कि मुझे इसे छोड़ना है, किसी भी कीमत पर इसे छोड़ना है, ठीक है। तो ये चीज़ जब उसके अंदर आएगी तभी वह व्यक्ति इसे छोड़ पाएगा। तो प्रॉपर एजुकेशन और गाइडेंस से हम इन चीज़ों से किसी भी व्यक्ति को बचा सकते हैं, ठीक है। फिर आते हैं Drugs की बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग drugs and alcohol abuse chapter का नाम है, सबसे पहले हम Drugs की बात करेंगे। इस लेक्चर में Drugs की ही बात होगी, Alcohol की बात अगले लेक्चर में होगी। ये मैं क्लियर करना चाहता हूँ क्योंकि drugs and alcohol abuse है। सबसे पहले मैं Drugs के एब्यूज पढ़ूंगा, उसके बाद Alcohol के एब्यूज पढ़ूंगा। तो पहले Drugs के बारे में जानते हैं कि Drugs कौन कौन सी होती है, ठीक है। तो Drugs मेनली तीन प्रकार की होती हैं, ठीक। थ्री टाइप्स ऑफ Drugs होती हैं, जिनमें से सबसे पहला है ओपियाइड्स। क्या है सबसे पहला? ओपियाइड्स। दूसरा क्या है? दूसरा है कैनाबिनाइड्स। दूसरा क्या है? कैनाबिनाइड्स। और तीसरा क्या है? कोका एल्कलाइड्स, ठीक है। कोका एल्कलाइड्स कह सकते हैं या कोकेन कह सकते हैं, कोकीन कह सकते हैं, कोक या क्रैक कह सकते हैं। वैसे तो कोक या क्रैक में अंतर है, ठीक है, लेकिन ना आपको डीलर बनना है, ना आपको इन चीज़ों का सेवन करना है। आपको सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ना है और समाज में एक जागरूकता फैलानी है कि लोग इसके चक्कर में ना फंसे और स्वयं आप भी अपने जीवन की किसी भी परिस्थिति, किसी भी लेवल पर, किसी भी स्तर पर इन चीज़ों में ना फंसें। ये सबसे बड़ा मोटिव है हमारा, ठीक। तो इसीलिए इन चीज़ों को हमें जानना है। वैसे तो ऐसा किसी को इसको जानने की वैसे तो ज़रूरत है नहीं, ठीक, क्योंकि हमें Drugs लेना नहीं है। लेकिन देखिए साइंस के स्टूडेंट हैं, मैंने आपको बताया कि यार हम कैंसर जैसी भयंकर भयंकर बीमारियों को पढ़ चुके हैं, और वो भी मुस्कुराते हुए, ठीक। और मुस्कुराते हुए पढ़ने की वजह क्या थी कि हम साइंस के स्टूडेंट हैं, हम बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं, तो हमको सब कुछ जानना है। कोई चीज़ अच्छी है बुरी है, लेकिन हमें उसका एक्सपेरिमेंट, साइंस हर चीज़ का एक्सपेरिमेंट करता है, भले ही वो अच्छी हो या बुरी हो। आपने न्यूज़पेपर में भी देखा होगा, हर जगह पर आप देखते होंगे कि विज्ञान ने क्या-क्या चीज़ें टेस्ट कर ली और क्या-क्या चीज़ें विज्ञान ने खोज ली, वो नॉर्मल इंसान नहीं सोच सकता, ना किसी अन्य विषय में संभव है, ठीक। तो आइए अब हम लोग आते हैं, तीन प्रकार के हम लोगों ने Drugs की बात की, जिनमें सबसे पहले ओपियाइड्स, उसके बाद कैनाबिनाइड्स और कोका एल्कलाइड्स या कोकीन, ठीक। सबसे पहले आते हैं ओपियाइड्स के ऊपर। तो ओपियाइड्स में जो है आपका जो Drugs आता है वो आता है क्या, हीरोइन, ठीक है। हीरोइन जिसे स्मैक कहते हैं, वो बॉलीवुड वाली हीरोइन नहीं, दीपिका पादुकोण हीरोइन लेती हैं तो उन वाली हीरोइन की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। हाँ, तो ड्रग, ड्रग लेने वाली बॉलीवुड की हीरोइनों की बात नहीं कर रहा हूँ, और न मेरी ये क्लास दीपिका पादुकोण और आलिया भट्ट आकर लेंगी, तो वो वाली हीरोइन नहीं। ओपियाइड के अंदर हीरोइन आता है, एक ड्रग होता है जिसे स्मैक भी कहते हैं, ठीक है। और ये स्मैक बनता किस चीज़ से है? ये मार्फिन से बनता है। किससे बनता है? मार्फिन से। किससे बनता है? मार्फिन से। और मार्फिन कहाँ से आता है? एक प्लांट होता है, पॉपी प्लांट, जिसे पेपेवर सोमनीफेरम कहते हैं, ठीक है, उसी से ये निकाला जाता है। क्या? मार्फिन निकाला जाता है। और फिर मार्फिन के एसिटाइलेशन से हीरोइन या स्मैक बनाया जाता है, ठीक। ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी, उम्मीद है क्लियर हो गई होंगी, नहीं क्लियर हो रही फिर बता दे रहा हूँ कि आप जो स्मैक होगा या हीरोइन होगा, इसमें हीरोइन एक ही चीज़ है, उसे हम लोग मार्फिन से बनाएंगे, मार्फिन के डाई एसिटाइलेशन से, इसी इसीलिए इसको डाई एसिटाइल मार्फिन भी कहते हैं, ठीक है। और मार्फिन कहाँ से आया? पॉपी प्लांट, पेपेवर सोमनीफेरम, इसका एक प्लांट होता है और उसी के लेटेक्स से निकाला जाता है मार्फिन, ठीक है, पॉपी प्लांट की। उसके बाद दूसरी बात कैनाबिनाइड्स वाली, ठीक। कैनाबिनाइड्स जो है वो आप जानते होंगे, नहीं जानते होंगे, हो सकता है इस नाम से आप परिचित ना हो, लेकिन ये वही चीज़ है जो आपके घर के पीछे, घर के बगल, गांव में जो लोग होंगे परिचित होंगे पूरी तरीके से। वही गांजा वाला पौधा है, गजेड़ी भंगेड़ी वहीं से पैदा होते हैं, समझ रहे हैं कि नहीं? हाँ, तो मैं गांव लोगों, गांव वाले लोगों के बारे में कुछ बुरा नहीं कहता हूँ, मैं बहुत सम्मान करता हूँ, खुद गांव से हूँ, तो ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी लोग वहाँ से उठाकर इसका दुरुपयोग करते हैं।
क्योंकि देखिए वो आपके बगल में ही पाया जाता है, क्या? कैनाबिनाइड्स का पौधा, और उसे क्या कहते हैं? कैनाबिस सटाइवा। उसका नाम क्या है? Cannabis sativa. कैनाबिनाइड्स के पौधे का क्या नाम है? Cannabis sativa. और उससे क्या क्या चीज़ निकाली जाती है? हशीश, मैरिजुआना, गांजा, चरस। जो सबसे महंगा प्रोडक्ट होता है उसका वो होता है क्या? चरस होता है, ठीक है। वो उसके लेटेक्स से निकाला जाता है। उसी एक ही प्लांट से कई चीज़ें निकाली जाती हैं, उसी एक ही प्लांट से भांग भी निकाली जाती है शायद उसकी। देखिए मैं उतना जानकार तो नहीं हूँ इन चीज़ों के बारे में, लेकिन मैं आपको बता दूँ उसकी पत्तियों से जो है वो भांग निकाली जाती है। और उसके शायद जो फल होते हैं, मतलब ये चीज़ें थोड़ी बहुत तो कंफर्म है ही, क्योंकि मैं देखता हूँ ऐसा लोगों को तोड़ते हुए देख, और वैसे भी चीज़ें जानता हूँ थोड़ा बहुत। तो जो उसका फल होता है, मैं खुद गंजेड़ी नहीं हूँ, आपको बता दूँ, ठीक, और वैसे किसी प्रूफ की आवश्यकता नहीं मुझे देने की। तो उसका जो फल होता है उसी को गांजा कहते हैं, ठीक है। और चरस जो होता है उसी के लेटेक्स को, देखिए लेटेक्स से क्या आशा है, उसमें जो एक फल होता है ना, फूल के बाद जो चीज़ है उसमें चीरा लगाया जाता है ब्लेड से, और उसके बाद उससे जो निकलता है जूस या दूध कह सकते हैं, उसी को इस चरस के रूप में माना जाता है, ठीक है। और जो उसका भांग वगैरह कहते हैं आप, उसकी पत्तियों से निकाले जाती है, ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक। तो कैनाबिनाइड्स के बारे में जान लिया आपने। कैनाबिनाइड्स क्या है? कैनाबिस सटाइवा एक प्लांट होता है, उसी से कैनाबिनाइड निकाला जाता है, ठीक है। और कैनाबिनाइड्स में क्या क्या आता है? चरस, गांजा, हशीश, मैरिजुआना, ये सारी चीज़ें आपकी आती हैं, भांग वगैरह। और हाँ, तो ये चीज़ आपने जान लिया। अब उसके बाद आते हैं क्या, तीसरे नंबर पे। क्या बताया था मैंने तीसरे नंबर पे? कोका एल्कलाइड्स या कोकीन, ठीक है। कोका एल्कलाइड्स या कोकीन दोनों लिखा है ना, ओपियाइड्स नंबर एक, नंबर दो कैनाबिनाइड, नंबर तीन कोका एल्कलाइड्स या कोकीन, ठीक है। तो कोका एल्कलाइड एक प्लांट होता है इरेथ्रोजाइलम कोका, उसके थ्रू निकाला जाता है, ठीक है ये। अब आइए हम जानते हैं कि ये चीज़ें कहाँ कहाँ पे पाई जाती हैं, ठीक। सबसे बड़ी चीज़ यही जानना है आपको कि कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, एनसीईआरटी में दिया नहीं गया, लेकिन जानकारी के लिए, टॉपिक को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए चीज़ों को मैं बताऊंगा ज़रूर, ठीक। यहाँ अपना इंडिया है, आप जानते होंगे। देखिए भैया, भारत के नक्शे को अगर मैं गलत बता बना दूं तो आप कुछ बोलिएगा नहीं, क्योंकि देखो ना मैं देशद्रोही हूँ और ना मुझे इतिहास भूगोल से कोई मतलब खास, ठीक। तो मुझे आपको जियोग्राफी नहीं पढ़ाना है, ऐसा कुछ नहीं पढ़ाना है, मुझे तो सिर्फ ये बताना है कि कौन कहाँ है, कैसे क्या पाया जा रहा है। इधर आप जानते होंगे कि इधर पाकिस्तान पाया जाता है, यहाँ पी लिख दे रहा हूँ, इधर इंडिया लिख दे रहा हूँ, और यहाँ आपका अफगानिस्तान होता है, ठीक है, अफगानिस्तान। और यहाँ होता है क्या, एक देश होता है साउथ अमेरिका, यस ए लिख दे रहा हूँ, ठीक, साउथ अमेरिका, ठीक। तो साउथ अमेरिका लिख दिया मैंने। तो जो ये ओपियाइड आपका है, ओपियाइड ये कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है अफगानिस्तान में। कहाँ पाया जाता है? अफगानिस्तान में।
अफगानिस्तान में भी पाया जाता है और उसके बाद थोड़ा बहुत पाकिस्तान में भी इसका क्षेत्र आता है, क्योंकि अब जब सीमा सटी हुई है तो जान ही रहे हैं आप कि दोनों जगह पे पाया जाएगा, ठीक। तो ये अफगानिस्तान में पाया जाता है मेनली। और ये आपका जो कैनाबिस है, कैनाबिनाइड्स है, ये आपका कहाँ पाया जाता है? इंडिया में पाया जाता है। कहाँ? इंडिया में, अपने इंडिया वाले हैं भैया ये, अभी बताऊंगा, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक। कोका एल्कलाइड्स कहाँ पाया जाता है? साउथ अमेरिका में, सर ठीक, साउथ अमेरिका। तीनों चीज़ें हो गई, तीनों को मैंने आपको ये भी बता दिया कौन कहाँ पाया जा रहा है। अफगानिस्तान में पाया जा रहा है ओपियाइड, ये कैनाबिनाइड्स, ये कोका एल्कलाइड्स साउथ अमेरिका में। इसके तीनों तीन देश इसकी उत्पत्ति के कारण है। अच्छा, एक चीज़ ये भी है, जो ओपियाइड्स नहीं है अफगानिस्तान में पाया जाता है। पहले तालिबानियों ने इस पर कब्जा कर रखा था और ये लोग उसी को बेच बेच कर पूरा हथियार खरीदते थे और लोगों को नुकसान पहुंचाते थे। खैर अब तो अमेरिका वालों ने लगभग लगभग इनको समाप्त ही कर दिया, लेकिन अभी भी हैं, ऐसा नहीं है कि पूरी तरीके से समाप्त हुए हैं, क्योंकि किसी चीज़ कितना भी आप उसको नष्ट करेंगे कुछ गुट तो बच ही जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो वही चीज़ है इसमें कि ये जो है पहले तालिबान के कब्जे में था, तो जिसकी वजह से अब तालिबानी इसी चीज़ से पैसा कमाते थे, क्या मार्फिन से, ओपियाइड्स से, ठीक, क्योंकि इसके अंतर्गत क्या आता है, मार्फिन आता है ना, हीरोइन है smack, cannabinoids India, coca alkaloid South America, ठीक है। अच्छा, कोका एल्कलाइड के बारे में या कोकीन के बारे में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता दूं। एक व्यक्ति था जिसका नाम था, जानते हैं क्या, जिसका नाम था पैब्लो इस्कोबार। क्या नाम था? पैब्लो इस्कोबार। इसको इश्क हो गया था किससे? कोकीन से, ठीक है। और हुआ कुछ ऐसा कि इस व्यक्ति ने इतना ज़्यादा कोकीन बेचा, एक तो साउथ अमेरिका का था, इतना ज़्यादा यूएसए में भैया ये बेचा कोकीन कि दुनिया के पांच अमीर लोगों में शामिल हो गया, टॉप फाइव रिचेस्ट पीपल में शामिल हो गया था, ठीक है। और अंततः क्या हुआ कि यूएस में इसका एनकाउंटर भी हो गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं आपको बता दे रहा हूँ पैब्लो एस्कोबार के बारे में, ठीक। तो तीनों चीज़ें आपने जान लिया। और इंडिया में तो आप जानते ही हैं, सबके यहाँ गांजा, सबके यहाँ भांग, खैर बिकता तो यहाँ भी है, अमीर होने वाले लोग आपके आस पड़ोस में अमीर हो रहे होंगे, ठीक। उसके बाद अब बात आती है कि इसके लिए कुछ रिसेप्टर होते हैं, जो हमारी बॉडी होती है उसमें कुछ रिसेप्टर होंगे, वही तो इन चीज़ों को एक्सेप्ट करेंगे। जब हमारी बॉडी, भाई अब आप सोचेंगे भगवान ने ऐसी चीज़ें दी क्यों जो इन चीज़ों को एक्सेप्ट करे हमारे शरीर में, हमारे शरीर में इसका असर दिखाएं, लेकिन भगवान ने इसलिए नहीं दिया था इन चीज़ों को, भगवान ने तो इसलिए दिया था कि इन चीज़ों का जब आप मेडिसिनल उपयोग करें, मेडिसिन की तरह आप इसका उपयोग करें, तब आप इन चीज़ों से लाभ उठाएं, ठीक है। उन्होंने इनको एब्यूज करने के लिए नहीं दिया था, लेकिन लोगों ने क्या किया, देखिए मेडिसिन और Drugs में क्या अंतर है ये भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है। आप देखते होंगे कोई दवा लेते होंगे, खरीदते होंगे, दवा के पीछे आप देखते होंगे कि फलाने Drugs एंड कंपनी, देखिए मैं किसी से पैसा नहीं लूँ, किसी का नाम नहीं लूँगा भैया, ठीक, तो बता दूँ बिट्टू Drugs एंड कंपनी, फलाने Drugs एंड कंपनी, ठीक है, लल्लू Drugs एंड कंपनी, तो ऐसे होता है। तो Drugs की बात उसमें भी लिखी गई है और उसको लोग खा रहे हैं, तो आप सोच रहे होंगे ऐसा कैसे। तो भैया मैं आपको Drugs और मेडिसिन में सिंपल सा अंतर बता दूं कि जो क्लिनिकली प्रूव्ड अमाउंट होता है या अप्रूव्ड अमाउंट होता है, मतलब जो क्लिनिकली डिसाइडेड अमाउंट होता है उसी को हम क्या कहते हैं, मेडिसिन कहते हैं। और ये क्या है, ये एक्सेसिव डोजेज हैं, ठीक है, उसी सबस्ट्रेट के एक्सेसिव डोजेज हैं, ठीक है। तो मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में लोग ले रहे हैं, तो इसीलिए ये Drugs के अंतर्गत आ जाते हैं। बाकी ये जो मार्फिन नहीं है, जो आपको मैं बता रहा हूँ, ये मार्फिन, ये मार्फिन भैया ऐसा चीज़ है कि ये सेडेटिव पेन किलर होता है। क्या होता है, मैं ये sedative pain killer, morphine is a sedative pain killer, sedative pain killer, pain killer, ठीक है। अब ये पेशेंट को दिया जाता है, कब दिया जाता है मार्फिन, जब व्यक्ति का ऑपरेशन हो, कि कोई चोट आ गई हो, हमारे आर्मी में बीएसएफ में किसी को गोली लग गई हो, लेकिन वो क्लिनिकली अप्रूव्ड अमाउंट में होता है, बहुत थोड़ा सा होता है, जिससे व्यक्ति को सिर्फ उतना ही नुकसान हो, ये ना कि उस वो उसके लत में पड़ जाए, ठीक है, तो इसीलिए बहुत थोड़ा सा दिया जाता है। अच्छा एक चीज़ मैं आपको ये भी बता दूं, आप सोचते होंगे कभी-कभी या कभी कोई आपको बताता भी होगा यार एक बार ले लो क्या हो जाएगा। मैं भी कहता हूँ, आपको गारंटी देता हूँ, आप एक बार Drugs या Alcohol कुछ भी ले रहे हैं, आप उसके एडिक्ट कतई नहीं होंगे, ठीक है। लेकिन होता कुछ ऐसा है कि आप एक बार मान लीजिए अभी आज आप Drugs ले रहे हैं या Alcohol ले रहे हैं, देखिए मैं किसी चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, बट आपके बायो, आप बायोलॉजी पढ़ रहे हैं तो आपको थोड़ा बहुत जानना होगा। आप मान लीजिए पहली बार ले रहे हैं Drugs या Alcohol, आप पहली बार ले रहे हैं, तो होता कुछ यूँ है कि आपके दिमाग में आता है कि यार एक ही बार तो, तो एक बार आप लिए आज, फिर एक दो महीने, छः महीने, साल भर बाद आपने सोचा बहुत दिन हो गए लिए हुए, लाओ आज एक बार और ले लेते। मतलब डर तो आपके अंदर से निकल गया, पहली बार आप डरते हैं लेकिन दूसरी बार डर खत्म है, तो आप एक साल बाद ले लिए मान लीजिए। फिर क्या हुआ कि आपको दो चार महीने बाद फिर अवसर मिला, सोचेंगे ओ दो चार महीने बाद क्या एडिक्ट, फिर लिए आप। फिर हो सकता है एक आध महीने बाद अवसर, क्योंकि आप एक तो अब उस समाज के लोगों के से आप अट्रैक्ट भी हो रहे हैं, मतलब गंजे गंजेड़ी भंगेड़ी Drugs लेने वाले से आप थोड़ा बहुत अट्रैक्ट होने लगे हैं। तो क्या होगा कि आप फिर एक महीने पंद्रह दिन बाद भी सोच रहे हैं कि हो क्या होगा, वो तो दो दिन में चार चार बार मारते हैं, तो ऐसे ऐसे करते करते आप एडिक्ट हो जाएंगे। इसलिए आप जहाँ तक हो सके इन चीज़ों से बचें, क्योंकि यार मैं आपको बता दूं, और किसी का भी आप इंटरव्यू देख लें, मेरी बात हो सकता है आपको थोड़ा कम अच्छा लगे, और किसी डॉक्टर से आप सलाह ले लें, इन चीज़ों की भरपाई कोई कर ही नहीं सकता। आप अगर छोड़ भी देंगे ना लेना Drugs या Alcohol का सेवन, मान लीजिए आप एडिक्ट हो चुके हैं और उसको बाद में छोड़ भी देते हैं ना, आप एक नॉर्मल इंसान जिसने Drugs या Alcohol का सेवन नहीं किया है उसकी तरह आप कभी बन ही नहीं सकते। ये आप मेरी बातों को आप नोट कर लीजिए। आपकी हेल्थ उस तरीके से व्यवहार कर ही नहीं सकती जिस तरीके से एक नॉर्मल इंसान की बॉडी फंक्शन या जिस तरीके से एक नॉर्मल इंसान का दिमाग काम कर रहा है, जिस तरह से उसका ब्रेन वर्क कर रहा है, उस तरीके से आपका दिमाग काम ही नहीं कर सकता। हो सकता है आप बहुत अच्छा पैसा कमा बना लें, आप हो सकता है बहुत अच्छे बिजनेसमैन हो, हो सकता है आप एक शिक्षित आदमी से अधिक पैसा कमाओ। देखिए शिक्षा कभी भी, एक चीज़ आपको मैं बता दूं, शिक्षा कभी भी पैसा कमाने का कोई जरिया नहीं हो सकता। कि शिक्षा ये ज़रूरी नहीं है कि शिक्षा से आप बहुत अधिक धन कमा लें, शिक्षा से ही व्यक्ति बहुत ज़्यादा पैसा कमा ले, ऐसा बिल्कुल नहीं। शिक्षा पैसे के लिए है ही नहीं, मैं आपको आज बता दूं। शिक्षा सिर्फ सफलता के द्वार की एक कुंजी की भांति है, इससे आप शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन ये नहीं है कि आप इससे बहुत मल्टी मिलीनियर बन गए या कुछ भी ऐसा बिलियनियर बन गए, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। शिक्षा वो चीज़ है जो आपको गलत रास्तों पर जाने से रोकती है, वही चीज़ शिक्षा है। शिक्षा सिर्फ किताबी ज्ञान भी नहीं है, ये भी मैं आपको बता दूं। किताबी ज्ञान तो आज आप रट रहे हैं, कल आप हो सकता है भूल जाएं, लेकिन जो एक्सपीरियंस है, जो आपकी ज़िंदगी के पड़ाव हैं, जितने संघर्षों का आप सामना कर रहे हैं, वो चीज़ें आपको ज़िंदगी में हेल्प करेंगी। ये आप ध्यान रखिए। ज़्यादा ज्ञानबाजी नहीं करूंगा क्योंकि उस काबिल अभी मैं हूँ नहीं, लेकिन फिर भी आपको मैं बता रहा हूँ कि कैनाबिनाइड्स, कोका एल्कलॉइड्स, सारी चीज़ों के बारे में मैंने आपको बता दिया। अच्छा, तो बता, बता चुका हूँ। उसके बाद बात आती है इन चीज़ों के रिसेप्टर के बारे में कि किस किस बॉडी के किस किस पार्ट में ये एब्जॉर्ब हो रहे हैं। जैसे ब्रेन में कोई एब्जॉर्ब हो रहा है, कोई हाथ में एब्जॉर्ब हो, असर, असर अपना दिखा रहा है, कोई पेट में असर दिखा रहा है। उसी तरीके से ये जो ओपियाइड्स होगा, मतलब मैं इस एक तरफ से रिसेप्टर लिखा ही दे रहा हूँ, ठीक है, रिसेप्टर्स, रिसेप्टर्स, ठीक। यहाँ मैं इसको ऐसे ब्रैकेट में बंद करके रिसेप्टर, इसमें सिर्फ मैं रिसेप्टर लिखाऊंगा, ज़्यादा इसमें कुछ लिखाऊंगा ही नहीं। ओपियाइड का रिसेप्टर ना, ओपियाइड सबसे पहला यही होगा, ओपियाइड पहला है, तो ओपियाइड रिसेप्टर, ओपियाइड्स के रिसेप्टर कहाँ पाएंगे। दूसरा क्या है, कैनाबिनाइड्स है, बिनाइड्स, गांजा वाली बात है भैया, कैनाबिनाइड्स के अंतर्गत, ठीक है। उसके बाद बात आती है किसकी, कोका एल्कलाइड की, एल्केलॉइड्स, या इसी को कोकीन कहते हैं, कोकेन, ठीक है, इसी को क्या कहते हैं, कोकेन कहते हैं ना।
अच्छा यहाँ मैंने के लिखवा दिया था, वही मैं सोच रहा था ना, वही वही सोच में पड़ गया मैं, यहाँ सी होगा, ठीक। तो ये कोकेन है, या इसी को आप क्रैक कहते हैं, क्रैक, या इसी को आप कोक कहते हैं। अंतर भारी है, लेकिन अंतर जानकर आपको कुछ उखाड़ना नहीं, ना आपको डीलर बनना है, ना आपको चरसी और गंजेड़ी भंगेड़ी बनना है। इसलिए आपको अंतर दान बिल्कुल नहीं जानना है, आप सिर्फ एनसीईआरटी की बात करिए, जो आपके टॉपिक में लिखा गया आप उसको सटीक सटीक पढ़िए, ठीक। ओपियाइड का रिसेप्टर कहाँ पाया जाएगा आप जानते हैं? सीएनएस में, central nervous system. Central nervous system क्या है? जैसे कंप्यूटर को चलाने के लिए सीपीयू होता है, ठीक है, बिना सीपीयू का कंप्यूटर नहीं चल सकता, उसे कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है, ठीक है। उसी तरीके से इस बॉडी को चलाने के लिए अगर सी सेंट्रल नर्वस सिस्टम ना हो तो कोई चीज़ वर्क ही ना करे। ये आपका हाथ, आप मान लीजिए मुझे पानी पीना है, ठीक है, मुझे बॉटल ऐसे उठाना है ना, अब मैं ऐसे बॉटल उठा रहा हूँ, अब बॉटल उठा रहा हूँ तो पहले मेरे ब्रेन के पास से सिग्नल इस हाथ पे गया कि भैया बॉटल उठा लो, तो बॉटल उठा लिया, ठीक। उसके बाद फिर क्या होगा, फिर ये बोल रहा है बॉटल रख दो, बॉटल रख दिया, बॉटल से पानी पी लो, बॉटल से पानी भी पी लिया, ठीक। तो ये सारी चीज़ें कैसे हो रही हैं? सीएनएस के थ्रू हो रही हैं। तो ये सीएनएस पे वर्क करेगा। सीएनएस, सीएनएस आपने कहाँ जान लिया? ब्रेन में होता है, ठीक है, ब्रेन के आसपास, मतलब इधर ही होता है, बस इतना जानो बस, ठीक है। बाकी चीज़ें आप इलेवंथ में पढ़ चुके हैं, मैं पूरा नहीं बताऊंगा अभी, लेकिन जब वो चैप्टर मैं बताऊंगा इलेवंथ वाला तो वहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, ठीक। सीएनएस में होगा गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट। गैस्ट्रो का मतलब क्या है? पेट में। गैस्ट्रो जीआईटी मतलब गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, यानी कि पेट में होता है। गैस्ट्रो जहाँ शब्द है आप स्टमक जानिए, पेट। कैनाबिनॉइड्स रिसेप्टर ब्रेन। देखिए हम हैं इंडिया वाले और हमें इधर उधर अपना प्रोडक्ट नहीं इस्तेमाल करना, सीधा ब्रेन पे अटैक करवाते हैं इंडिया वाले, सीधा ब्रेन। कैनाबिनॉइड्स के जनक कौन है? इंडिया वाले हैं भैया। वही गांजा भंगेड़ी जो कुछ है, हसीस, मैरिजुआना, चरस, ये सारी चीज़ें सीधा कैनाबिनॉइड यानी ब्रेन पर वर्क करती हैं, ठीक है। उसके बाद आती है कोका अल्कलाइड से कोकीन, ये आपका करती है सीधा सिर्फ सीएनएस पे, सिर्फ सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे, ठीक। तीनों चीज़ जान लीजिए इसके रिसेप्टर कहाँ कहाँ होते हैं। रिसेप्टर का मतलब वही होता है कि वो उसी बॉडी पार्ट में वो चीज़ें एब्जॉर्ब होंगी, वहीं पर वो अपना असर दिखाएंगी। फिर उस बॉडी पार्ट से जितने भी बॉडी फंक्शन रिलेट करेंगे उन सब पे उसका प्रभाव पड़ेगा। सिंपल सी बात है। जैसे सीएनएस पे पड़ रहा है प्रभाव ना, ओपियाइड ने, ओपियाइड का सेवन आपने किया, मार्फिन वगैरह का सेवन किसी ने कर लिया है, हीरोइन स्मैक कर लिया है, तो इससे क्या होगा, बॉडी फंक्शन स्लो हो जाएगा। क्यों स्लो हो जाएगा? अब जैसे बॉटल उठाना है, मेरे हाथ ने तुरंत उठा लिया, तुरंत आदेश हुआ, लेकिन अभी मैंने अगर Drugs स्मैक या हीरोइन कुछ भी लिया होता है इस तरीके का Drugs ओपियाइड्स वाला, तो मेरा ब्रेन बहुत धीरे से सिग्नल भेजता, फिर मैं ऐसे करके हाथ ले जाता, आनंदमयी हाथ ऐसे उठता, पूरा मतलब पूरा एकदम धीरे धीरे सब कुछ, बॉडी फंक्शन बिल्कुल स्लो हो जाता है, ठीक है।
और ये डिप्रेसेंट भी होता है। क्या होता है डिप्रेसेंट? डिप्रेशन को कम करना। अब डिप्रेशन का क्या मतलब है, इसके बहुत सारे सिम्टम्स हैं, जैसे बहुत लोग टेंशन में आ जाते हैं, बहुत चीज़ें वही चीज़ें दिमाग में दिमाग में बार बार घूम रही हैं, हर ये सब चीज़ें डिप्रेशन के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। तो डिप्रेशन को भी ये चीज़ कम कर, इसीलिए कभी भी अपने लड़के की तुलना किसी से मत किया कीजिए, ठीक है। कभी भी ये मत कहिए फलाने लड़के को ऐसा है, ठीक, बिल्कुल न करिए ऐसा, क्योंकि किसी से आप तुलना अपने बच्चे की अगर कर रहे हैं, आपसे बड़ा दुश्मन उसका कोई है नहीं, बिल्कुल आप जान लीजिए। उसको मोटिवेट करें कि इस व्यक्ति ने ऐसा किया था, लेकिन ये ना कहें अपने गांव के किसी लड़के से उसकी तुलना करें, बिल्कुल ना करें। आपका लड़का यूनिक है, यूनिक है यार, बहुत ज़्यादा यूनिक है वो, ठीक। तो आप उसकी तुलना उस व्यक्ति से ना करें, उसकी उसकी तुलना आप किसी और से करें, मतलब तुलना नहीं, उसका मनोबल किसी और व्यक्ति के माध्यम पर उसे आप बताएं स्वामी विवेकानंद के बारे में, उसे आप बताएं ए पी जे अब्दुल कलाम के बारे में, उसे आप एक अच्छी पर्सनालिटी के बारे में बताएं, ठीक है। इधर उधर के व्यक्तियों के बारे में आप उसको बताकर उसका दिमाग का मानसिक संतुलन गड़बड़वा रहे हैं। इसी चक्कर में लड़के सुरती खाने लगे, Drugs लेने लगे, Alcohol लेने लगे, गांजा पीने लगे, चरस लेने लगे, भांग खाने लगे, तो ये सारी चीज़ें होने लगती हैं, ठीक है। तो सी एन एस और जी I T पे अगर आप मार्फिन खाएंगे तो इसका असर यही होगा, ठीक है। ओपियाइड लिखा गया है। कैनाबिनाइड्स का ब्रेन पे होता है, जो लोग हमारे गांजा गंजेड़ी भंगेड़ी हैं उनका असर सीधा ब्रेन पे होगा, ठीक है। उसके बाद बात आती है कोका एल्कलाइड्स या कोकीन या कोक या क्रैक की। इन सब चीज़ इन सब चीज़ों का असर कहाँ होता है? इसका होता है सी एन एस पे, ठीक है। कोकीन के बारे में इंटरेस्टिंग सा फैक्ट कि पैब्लो एस्कोबार इसके बहुत बड़े डीलर थे भैया साउथ अमेरिका में, इतना कोकीन बेचे दुनिया के पांच अमीर लोगों में शामिल हो गए थे। और वो होता क्या है, Drugs Alcohol बेचने वालों का वही हाल होता है, एनकाउंटर। बाकी हमारे उत्तर प्रदेश में हो ही रहा है खूब इनकाउंटर, ठीक। जितने दिन सरकार नहीं चली उसका चार गुना इनकाउंटर हुआ है। <laughs> तो किसी चीज़ की मैं अच्छाई या बुराई पे बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देता हूँ, लेकिन जो कुछ होता है अच्छे के लिए होता है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब बात आती है किस चीज़ की कि कैसे इन चीज़ों को लेते हैं, कैसे इन चीज़ों का सेवन करते हैं। एन सी ई आर टी है भाई, अब हमें तो जानना ही है। अब जैसे हीरोइन का सेवन करना है आपको, कैसे बनती है हीरोइन? मार्फिन होता है कैनाबिनाइड ओपियाइड के अंदर, उसी के डाइएस्टाइलेशन से बनती है और आर्डरलेस क्रिस्टलाइन पाउडर फॉर्म में होती है, ठीक है। ऐसे यहाँ पे गिराया जाता है और ऐसे कर लाइन बनाई जाती है इसकी, ऐसे ऐसे लाइन बनाई जाती है, ठीक है। ये जैसे मैं बुक दिखा रहा हूँ आपको, बुक पे जैसे मान लीजिए बुक है, पाउडर को ऐसे गिराया गया, ऐसे लाइन बनाई गई, ठीक है। लाइन बना के ऐसे पूरा आनंद लेते हैं, ठीक। और हीरोइन का और भी कैसे सेवन करते हैं, इंजेक्ट कर देते हैं, इंजेक्शन लगा देते हैं, जैसे कोरोना की वैक्सीन लगाई जाती है। कोरोना की वैक्सीन लगवाए कि नहीं लगवाए? नहीं लगवाए ना, जाके लगवाओ। अगर आप उस योग्य हैं, अट्ठारह साल के ऊपर हैं, रजिस्ट्रेशन करें ऑनलाइन और जाके लगवाएं। कैंप के माध्यम से है तो उसके माध्यम से भी लगवा सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा हो। खैर हम लगवा चुके हैं, अभी दूसरी डोज तो नहीं लगवाया, लेकिन पहली डोज हम लगवा चुके हैं, तो आप लोग भी अच्छा लगवाइए, बहुत अच्छा लगेगा आपको, ठीक। तो इस तरीके से इसको ऐसे स्नॉर्टिंग के थ्रू, स्नॉर्टिंग कहते हैं इसको, सूंघने को स्नॉर्टिंग कहते हैं, नाक के थ्रू सूंघते हैं और इंजेक्टिंग करते हैं, ठीक। और उसके बाद आती है बात कैनाबिनाइड्स की, गांजा। गांजा की बात आप देखें, गांजा भांग कैसे खाते हैं भाई, उसको ऐसे पीते हैं ना, ओरल इंजेक्शन ही होता है उसका, मुंह से ही पीते हैं, मुंह से सुरुकते हैं ना पूरा, ऐसे करके पूरा अंदर लेते हैं ना। और उसके बाद भांग को कैसे खाते हैं आप देखें, ऐसे डाल के पानी पी खा के चल दिए। तो यही सब चीज़ें हैं, इन सब चीज़ों से मैं भी बहुत परिचित हूँ, आप भी बहुत परिचित हैं, कुछ बहुत कुछ बताने की आवश्यकता है नहीं। कोकीन के बारे में, पैब्लो एस्कोबार के बारे में मैंने आपको बता दिया। अच्छा, पहले जो कोका कोला आता था ना, उसमें कोकीन मिला के देते थे, इसीलिए साला इतना इतना ज़्यादा फेमस हो गया प्रोडक्ट। लेकिन बाद में क्या हुआ ना कि जब चारों तरफ से अवहेलना होने लगी, लोगों को पता चला कि एडिक्ट बना रहा है कोका कोला ना, तो कोकीन को हटा के अब इसमें कैफीन डाला जाता है बहुत कम मात्रा में। खैर ये भी एडिक्शन का ही कारण है कैफीन वगैरह। आपने देखा होगा कभी रोनाल्डो की खबर, उन्होंने अपने डेस्क से कोका कोला हटा दिया, कई का हज़ार करोड़ घाटा लग गया। खैर हमारे बोलने से बहुत ज़्यादा नहीं लगेगा, लेकिन हो सकता है हमारा लेक्चर दो चार लोग देखें, दस बीस लोग देखें, हो सकता है भविष्य में हज़ार पाँच सौ लोग देखें। तो उनसे भी गुजारिश है कि इन चीज़ों का सेवन कम से कम करें, कोका कोला वगैरह का, ठीक। तो ठीक है, कोका कोला का सेवन उम्मीद रहेगी कि आप लोग कम से कम ही करेंगे। और बाकी कभी-कभी कर लिया है तो ऐसी कोई बात नहीं है, कभी-कभी हो जाता है हर चीज़, तो ठीक है। कोका कोला इतना ज़्यादा एडिक्शन का कारण नहीं है, बट थोड़ा तो नुकसानदायी है, ठीक। तो जान लिया आपने कोका कोला का कैसे सेवन, मतलब कोकीन का कैसे सेवन करते हैं। कोकीन का सेवन भी कैसे करते हैं, स्नॉर्टिंग के थ्रू ही करते हैं, वो भी पाउडर फॉर्म में होता है, ऐसे सूंघ लेते हैं। तो एक तो चीज़, तीनों चीज़ें आपको क्लियर हो गई। अब आइए अब हम लोग पढ़ लेते हैं, ठीक। प्लांट के बारे में तीनों प्लांट मैंने आपको बता ही दिया कि ये भैया गांजा वाले पेड़ क्या कहते हैं, कैनाबिस सटाइवा, कैनाबिनाइड्स होता है, ठीक। और ओपियाइड ये होता है क्या, poppy plant, Papaver somniferum. Coca alkaloid क्या होता है, इरेथ्रोजाइलम कोका। आइए पढ़ते हैं, ज़्यादा समय व्यतीत नहीं करेंगे क्योंकि लेक्चर ये लंबा हो रहा है और अगले लेक्चर में Alcohol भी कवर करना है, ठीक। आइए, Surveys and statistics shows that use of drugs and alcohol has been on the rise, especially among the youth. This is really cause of concern as it could result in many harmful effects. Proper education and guidance would enable youth, youth to safeguard themselves against these dangerous behavior pattern and follow healthy lifestyle. ठीक है, हेल्दी लाइफ स्टाइल के लिए ये सारी चीज़ें आपको ज़रूरी हैं कि इन चीज़ों से आप बिल्कुल बचें, ठीक। और प्रॉपर एजुकेशन और गाइडेंस के थ्रू आप इन चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद the drugs which are commonly abused are opioids, cannabinoids, coca alkaloids and तो यही तीनों हैं, वन टू थ्री, तीन प्रकार के Drugs हैं कॉमनली जो यूज की जाती हैं। Opioids are the drugs which bind to specific opioid receptor. कहाँ होते हैं? सेंट्रल नर्वस सिस्टम और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट। सब कुछ मैं बता चुका होता हूँ, सिर्फ एनसीईआरटी को रीड रीड करना है बस। Heroin commonly called smack is chemically diacetyl morphine which is a white odourless bitter crystalline compound. This is obtained by acetylation of morphine which is extracted from the latex of poppy plant. Poppy plant के लेटेक्स से निकाला जाता है क्या? मार्फिन को निकाला जाता है, ठीक है। पॉपी प्लांट के लेटेक्स से मार्फिन को निकाला जाता है। अब इस पॉपी प्लांट का क्या है? पैपेवर सोमनीफेरम, इसको इसका साइंटिफिक नेम है पैपेवर सोमनीफेरम, ठीक। और generally taken by snorting and injection. Heroin is depressant and slow down body function. ये डिप्रेसेंट होता है, मतलब डिप्रेशन को कम करता है और बॉडी फंक्शन को क्या करता है? स्लो डाउन कर देता है, स्लो कर देता है, ठीक। उसके बाद आता है cannabinoids are a group of chemicals which interact with cannabinoid receptor. Present कहाँ होते हैं? ब्रेन में होते हैं। मैं सब कुछ बता चुका हूँ, सिर्फ एनसीईआरटी को रीड करना है। Natural cannabinoids are obtained from inflorescence, मतलब फूल, इन्फ्लोरेसेंस मतलब फूल और उसके जो पार्ट होते हैं उसको इन्फ्लोरेसेंस। फ्लावर और इन्फ्लोरेसेंस में अंतर होता है, ठीक है। इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है? जैसे कोई छोटे छोटे जो फूल होते हैं वो इकट्ठे ही होते हैं। जैसे मान लीजिए ऐसे हुआ एक फूल होता है ना, उसमें से छोटे छोटे डंडियाँ निकल के फूल होते हैं, उसे पूरा इन्फ्लोरेसेंस बोलते हैं। और जो फ्लावर होता है वही वो छोटा सा है, वही एक फ्लावर है, ठीक। हाँ, तो inflorescence of plant cannabis sativa, ठीक। The flower tops, leaves and the resins of cannabis plants are used in various combination to provide marijuana, hashish, charas, ganja. Generally taken by inhalation. वही जो सुरुकते हैं जो बीड़ी सिगरेट की तरह ना, ऐसे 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 करके ना, वही चीज़ें हैं, ठीक है। एंड ओरल इंजेक्शन, और ओरल इंजेक्शन भी करते हैं, ठीक है, खाते वगाते भी हैं लोग भांग वांग को, ठीक। These are known for their effect on cardiovascular system of the body. इसका इफेक्ट कहाँ होता है? Cardiovascular system of the body पर होता है। Cardiovascular system of the body का मतलब क्या है? हार्ट पे इसका इफेक्ट होता है, बहुत खतरनाक इफेक्ट है, ब्लड प्रेशर पे इफेक्ट डालता है भाई, ये ब्लड प्रेशर को बढ़ा देता है बिल्कुल। देखते नहीं है आप, जो व्यक्ति इसको लेना छोड़ देता है उसको बहुत पसीना वसीना होने लगता है, बहुत ज़्यादा नुकसानदायी है, इसके लिए इसके चक्कर में बिल्कुल कभी न पड़े। फिर आती है बात कोका एल्कलाइड की। Coca alkaloid और cocaine is obtained from coca plant Erythroxylum coca, ठीक है। एरिथ्रोजाइलम कोका एक प्लांट है, उसी के थ्रू ये जो है किया जाता है इसको। सब कुछ देखिए लिखा गया है साउथ अमेरिका, और को एरिथ्रोजाइलम कोका प्लांट है, उसी से लिया जाता है। कहाँ होता है? साउथ अमेरिका में हुआ, ठीक। It interferes with the transport of neurotransmitter dopamine. अच्छा, डोपामीन में, डोपामीन हाँ क्या किया इसमें, इंटरफेयर करता है ट्रांसपोर्ट में, किसके? न्यूरोट्रांसमीटर डोपामीन के ट्रांसपोर्ट में इंटरफेयर करने लगता है। अच्छा, डोपामीन क्या है? ये भैया खुशी वाला हार्मोन है। जैसे कोई आपकी बड़ाई बड़ाई कर दे, कभी कभी क्या होता है, कोई कह दे भैया हम हाँ कैसे कह दे इंसान हो इनकी तरह, या कोई ऐसे किसी तरीके से आपकी बड़ाई कर दे, मैं ऐसा बोल नहीं पा रहा हूँ। तो अगर मान लीजिए कोई आपकी बड़ाई वड़ाई कभी कर देता तो आप बहुत खुश हो जाते हैं, ऐसे सीना तान के पूरा दिन भर घूम रहे हैं, ठीक। तो दिन भर नहीं घूम सकते हैं, लेकिन एक दो घंटे घूमेंगे, उसके बाद कोई ऐसी सिचुएशन आएगी या बॉडी खुद ही, दिमाग खुद ही समझा देगा अबे इससे छोटी छोटी बात पे खुश हो जाते हो। तो, तो ये चीज़ें लो हो जाती हैं, कुछ ही देर की खुशी रहती है। लेकिन ये क्या करता है, जो कोका एल्कलाइड्स होता है ना, ये डोपामीन जो होता है, डोपामीन जो खुश रहने वाला हार्मोन है, आपके दिमाग से आपकी कोई बड़ाई वड़ाई करता है ना, डोपामीन वहाँ से सिक्रीट होकर ऐसे उछलता रहता है ऐसे बगल बगल, उसके रिसेप्टर होते हैं, ऐसे इस पर बैठा रहता है डोपामीन, यहाँ से निकल के ऐसे ऐसे होने लगता है, जिससे आपको मज़ा आने लगता है। तो यही, लेकिन कुछ देर बाद क्या होता है, ये डोपामीन खत्म नहीं होता, उसी रिसेप्टर पे आके फिर बैठ जाता है, आपकी खुशी खत्म हो जाती। ये कोका एल्कलाइड यानी कि कोकीन होता है, ये क्या करता है, उसी खुशी के टाइम ड्यूरेशन को बढ़ा देता है। जो आप दो घंटा खुश रहने वाले हैं, हो सकता है आप दस पंद्रह घंटे खुश रहें, लेकिन इसके नुकसान बहुत ज़्यादा, साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा है। इससे क्या होगा, आप जब आदत पड़ जाएगी ना तो आप दुख उख सहन नहीं कर पाएंगे। आपको हमेशा आप खुश रहने की आदत है आप तो, लेकिन ज़िंदगी क्या है, जीवन क्या है आपका, जीवन ये है कि कब बहुत सी जगह सुने भी होंगे, कभी खुशी कभी गम, गाना वाना सुन ही चुके होंगे। जीवन वही चीज़ है, कभी खुशी कभी गम, ठीक। और इसमें घबराना नहीं है, जीवन को ऐसे व्यतीत करना है। तो यहाँ हम पढ़ाने आए, संत नहीं बने हैं, ठीक। तो आइए, तो डोपामीन में इंटरफेयर करने लगता है, मतलब आपकी खुशी को बढ़ाने के चक्कर में पड़ जाता है। इसी खुशी को बढ़ाने के लिए लोग इसको लेते हैं। कोकेन कॉमनली कॉल्ड कोक या क्रैक is usually snorted, इसे स्नॉर्ट किया जाता है। वही स्नॉर्टिंग मतलब सूंघना, ये से भी आता है, ये भी पाउडर फॉर्म में होता है ना। और वो तो डाल वाल के पाउडर को डाल दें कहीं पी लें, वो तो अलग ही चीज़ है ना, तो ये तो होता ही है। बाकी जनरली जो है स्नॉर्टेड ही होता है। It has potent stimulating action and central nervous system पे होता है, ठीक है। Producing a sense of euphoria and increase energy, energy को इंक्रीज कर देता है, ठीक है। और यूफोरिया, सेंस ऑफ यूफोरिया जो है काज करता है, ठीक। सेंस ऑफ यूफोरिया का क्या मतलब है, देखिए सेंस ऑफ यूफोरिया का मतलब यही है, जो चीज़ें नहीं हैं वो भी आपको थोड़ा बहुत देखने लग जाएंगी। जैसे कि क्या होता है, आपको ऐसे कह सकते हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होंगी आप कह सकते हैं, देखिए हेलुसिनेशन एक प्रॉपर्टी होती है, उसी की तरीके से ये भी है। जैसे इसमें क्या होगा, जो नहीं होगा वो भी दिखेगा। जैसे गाना बज रहा, बजता है ना, वो सुनाई देता है, वो आपको लगेगा आपको दिखाई दे रहा है। जो चीज़ें आपको सुनाई देनी चाहिए वो दिखाई देंगी, जो दिखाई देनी चाहिए वो सुनाई देंगी।
तो ये सब चीज़ें होने लगती हैं। और एक्सेसिव एनर्जी को इंक्रीज कर देता है, तो जिसकी वजह से क्या होता है, कुछ लोग जो खिलाड़ी वगैरह हमारे नहीं होते हैं वो इसको लेके जो है खेल, खेल मतलब खेलते वगैरह हैं। क्या करेंगे, अब जैसे मान लीजिए दो कुंटल वो वेट उठाना है, जो वेट, वेट उठाने वाला वेट लिफ्टिंग सुने होंगे आप, एक खेल होता है वेट लिफ्टिंग, उसमें क्या क्या किया जाता है, एक एक दो दो कुंटल ऐसे हाथ से ऐसे उठा के ऐसे फेंक देते हैं। आप देखे होंगे, हो सकता ना भी देखे हो, लेकिन आप, आप जान लीजिए, मतलब ऐसे डंबल वम्बल होगा ऐसे और उसको ऐसे उठाते हैं, मान लीजिए दो दो कुंटल है, ऐसे उठा के ऐसे फेंक देते हैं। ये लोग क्या करने लगते हैं, इसका एब्यूज़ करने लगे। एब्यूज़ किस तरीके से करते हैं कि इसी कोकीन वोकीन को लेके भैया बाद में क्या करेंगे, उसको उठाएंगे, तो इससे नुकसान भी होता है, इसका एब्यूज कर रहे हैं लोग, ठीक। और जब इसका एक्सेसिव डोज ले लेंगे तो हेलुसिनेशन काज कर, हेलुसिनेशन मतलब क्या होगा, वही जो नहीं होगा वही दिखेगा, वही यूफोरिया वाली ही बात है लगभग, ठीक ठीक। Excessive dose of cocaine causes hallucination. Other well known plants with hallucinogenic properties are Atropa belladonna. Atropa belladonna एक प्लांट है, वो भी हेलुसिनेशन प्रॉपर्टी रखता है। एंड धतूरा, धतूरा, अच्छा भैया धतूरा, धतूरा अपने इंडिया में बहुत ज़्यादा धतूरा भी पाया जाता है, ठीक है। धतूरा आपने देखा होगा, तो धतूरा यहाँ लिख दे रहा हूँ, धतूरा, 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 इसी धतूरा को धतूरा कहते हैं, ठीक है। धतूरा स्ट्रामोनियम इसको भी कहते हैं, लेकिन हम स्ट्रामोनियम स्ट्रामोनियम चक्कर में न पड़िए। इस धतूरा का पूरा नाम है धतूरा स्ट्रामोनियम, ठीक है, धतूरा स्ट्रामोनियम। तो ये जो क्या है, धतूरा है ना, गोला कर दिया मैं, हाँ। तो धतूरा जो है ये भी हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टी रखता है। कौन सी प्रॉपर्टी रखता है, हेलुसिनोजेनिक, हेलुसिनोजेनिक। क्या होता था पहले हमारे यहाँ जो जनजातियाँ नहीं हैं, जैसे मान लीजिए शंकर भगवान पूजा कर रही हैं तो थोड़ा दो तीन बीज धतूरा खा लेंगे, ठीक है, उनको फिर क्या होगा, शंकर भगवान दिखने लग जाएंगे। हेलुसिनेशन में यही तो होता है कि जो नहीं होगा वो दिखने लग जाएगा, जो दिखाई दिया दे रहा है वो बाहर आ जाएगा। मतलब पर आप देख रहे हैं आप फोटो, मुझे आप देख रहे हैं, मैं पढ़ा रहा हूँ, आप मान लीजिए धतूरा खा के पढ़ रहे हैं ना, मैं स्क्रीन के बाहर आके आपको पढ़ा रहा हूँ, मान लीजिए हाथ वाथ ऐसे कर रहा हूँ ना, तो आपको लगे मुझे मारने आ रहा हूँ, मतलब मैं आपको मारना चाह रहा हूँ, तो ऐसा बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि मैं हिंसा के बिल्कुल खिलाफ हूँ कि मैं आपको मारूँ पीटूँ आके स्क्रीन से बाहर निकल के, इसलिए धतूरा वतूरा ना लेना भैया, ठीक। तो ये धतूरा और एट्रोपा बेलाडोना ये दोनों भी क्या करते हैं, हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टी रखते हैं और हेलुसिनेशन कार्य करते हैं, ठीक। तो ये हो गया। These days cannabinoids are also being abused by some sports person. मैं आपको बताया कैनाबिनाइड्स नहीं रहेगा, कोका एल्कलाइड रहेगा। इन दिनों क्या होता है, कोका एल्कलाइड या जिसे आप कोकिन कहते हैं, वो कुछ स्पोर्ट्स पर्सन के द्वारा क्या किया जाता है, अब्यूज किया जाता है इसका, ठीक।
तो यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ लिया, इसके आगे हम लोग कल स्टार्ट करेंगे। और थोड़ा सा भी इसमें बचा है तंबाकू वम्बाकू के बारे में आपको बताना है थोड़ा बहुत, उसके बाद एडोलसेंस, अल्कोहल, ये सारी चीज़ें आपको बतानी है। आज का लेक्चर यहीं तक रखते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग आएंगे और नेक्स्ट लेक्चर में ही मैं, अच्छा फिगर भी भैया इसका बनाया गया है, मार्फिन का स्ट्रक्चर भी बनाया गया है, उसके बाद आपका कैनाबिनाइड का स्ट्रक्चर बनाया गया है, लीफ भी बनाई गई कैनाबिस सटाइवा, सब चीज़ें आप देख लीजिएगा। गांजा वांजा आप पहचानते हैं यार, कैनाबिन, कैनाबिस वैनाबिस प्लांट का कि पत्ती कैसे होती है, तो सब एग्जाम में पहचान जाएंगे। इस ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे आपके अप्रॉक्सीमेट दो क्वेश्चन फिक्स ही हैं नीट वगैरह में, मेडिकल के किसी एग्ज़ाम में, या फिर वैसे भी आपकी परीक्षा में आने ही आने ही, अगर बोर्ड एग्जाम है तब भी आएगा। ठीक, तो आज यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और जो कुछ आपके डाउट होंगे आप नीचे लिख सकते हैं। तो हंसते मुस्कुराते रहिए, अच्छी डाइट लीजिए, खाते पीते रहिए और पढ़िए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में और आगे कंटिन्यू करेंगे। कोशिश रहेगी कि ये लेक्चर आपका कल ही आ जाए, अगला लेक्चर, और मैं सोच रहा हूँ कि तीन दिन में मैं इस चैप्टर को ख़त्म कर दूँ, अगर सब कुछ अच्छा रहा तो। ठीक, thank you और धन्यवाद सबको हमारी तरफ से। हिंदी अंग्रेजी इन दोनों बोल दिया, हो सकता है कुछ लोग हिंदी भाषी हो जिन्हें हिंदी से बहुत ज़्यादा प्रेम हो, तो धन्यवाद। नोट कर सकते हैं आप, नोट कर लीजिए एक बार, दो सेकंड के लिए मैं रुक जा रहा हूँ, उसके बाद नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए। Thank you.